नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मेरा नाम है विनोद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है VINOD SINGH THAKUR। दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है Hadoop developer Boolean search string part three. जी हाँ दोस्तों, ये हमारा Hadoop developer Boolean search string का पार्ट थ्री है और इसमें हम Hadoop developer की एक नई Boolean search string बनाना सीखेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको हडूप लिखना होगा। हडूप लिखने के बाद दोस्तों आपको एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको Boolean search string operator and का यूज़ करना है। इसके बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको ब्रैकेट लगाना है। ब्रैकेट लगाने के बाद दोस्तों आपको एच डी एफ एस लिखना है। एच डी एफ एस लिखने के बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको हाइव लिखना है, एच आई वी ई हाइव लिखना है और फिर एक स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद दोस्तों एच डी एफ एस लिखने के बाद आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको Boolean search string operator और का यूज़ करना है। फिर एक स्पेस देना है और उसके बाद ही आपको हाइव लिखना है। फिर आपको एक स्पेस देना है और आपको Boolean search string operator और का फिर से यूज़ करना है। इसके बाद फिर से आपको एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको इम्पाला लिखना है। इम्पाला लिखने के बाद फिर आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद फिर आपको Boolean search string operator और का यूज़ करना है और फिर एक स्पेस देना है आपको और स्पेस देने के बाद आपको मैप प्रोड्यूस लिखना है, मैप प्रोड्यूस लिखना है, मैप प्रोड्यूस लिखना है। इसके बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और आपको Boolean search string operator और का यूज़ करना है। इसके बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और आपको एच बेस लिखना है। एच बेस लिखने के बाद इसे आप ब्रैकेट से क्लोज कर दीजिए और उसके बाद फिर आपको बुलियन सर्च एक स्पेस देना है और आपको Boolean search string operator and का यूज़ करना है। इसके बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको एक ब्रैकेट लगाना है। ब्रैकेट लगाने के बाद आपको स्पार्क लिखना है। स्पार्क लिखने के बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको Boolean search string operator और का यूज़ करना है। और का यूज़ करने के बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको पाइथन लिखना है। पाइथन एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होती है। इसके बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और आपको Boolean search Boolean search string operator और का फिर से यूज़ करना है। इसके बाद फिर आपको स्पेस देना है और आपको स्केला लिखना है। स्केला लिखने के बाद आप इसे आप इसे ब्रैकेट से क्लोज कर दीजिए और फिर एक स्पेस दीजिए आप। फिर आपको Boolean search string operator and का यूज़ करना है और एंड का यूज़ करने के बाद फिर आपको एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको ब्रैकेट लगाना है। ब्रैकेट लगाने के बाद आपको स्कूप लिखना है ब्रैकेट के अंदर और एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद आपको फिर से Boolean search string operator और का यूज़ करना है और एक स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको flume F L U M E लिखना है, फ्लूमी लिखना है और इसे ब्रैकेट से क्लोज कर देना है। दोस्तों इस search string को आप नोट कर लीजिए और जब भी आप किसी Hadoop developer की पोजीशन पे काम करें आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और I ensure you, आप अगर इसका यूज़ करेंगे या इस search string को आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं और आप अच्छी क्वालिटी के Hadoop developer के रेज्यूमेस को सोर्स कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो please subscribe my channel, like and comment. अभी के लिए बस इतना ही एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।